विल्कम एक दोस्तों क्या हल आप सब का मैं उम्मीद करता हूँ क्या आप सब खैरियत से होंगे तो गईस आप में से बहुत से मेरे भाई लोग मेरे दोस्त मुझसे रोकिंग स्टार यश्की मच अवेटेट फिल्म टॉक से की अपडेट्स माग रहे थे कि भाई साब 8th of January पास है यानि कि रोकी भाई की birthday पास है अपडेट्स पे अपडेट्स आ रही है आप क्यों नहीं बता रहे है क्या सीन है बताओ भाई तोक से को लेकर चल क्या रहा है मार्कीट में क्या कुछ हो रहा है क्या होने वाला है इस फिल्म को लेकर बताओ तो गईज अभी मुझे टोक से को लेकर जो जो डेटेल्स पता है मैं वो सारी की सारी डेटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ लेकिन उस से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो guys like जरूर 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 करना है और चैनल को भी subscribe सुनाओ guys सबसे पहले हम वो updates देख लेते हैं जिन पर भाई साब आज कल बहुत ज़्यादा बात हो रही है और क्या वो सच भी है या नहीं तो सबसे पहले भाई एक update आप सुब को देखने को मिल ही गई होगी बहुत से पाई लोगों को नहीं भी पता होगा तो मैं आप सब को बता देखनू के रॉकिंग स्टार येश की ये जो फिल्म toxic है basically guys सबसे पहले तो update के according इस फिल्म के अधर हमें तीन heroines देखने को मिलने वाली हैं रॉकिंग स्टार येश के साथ है नहीं है क्या है ये नहीं पता लेकिन भाई साब तीन heroines देखने को मिलने वाली है रॉकिंग स्टार येश के साथ जिन में से भाई सहाब एक का नाम बोलीवोड का है और वो है करीना कपूर येस भाई साब कल से ये पहुत ज़्यदा रहा है कि करीना कपूर भाई साब वो येश के साथ as a lead role तो नहीं लेकिन बस ये देखने को मिला है कि वो टॉक्सिक में हमें रॉकिंग स्टार येश की फिल्म में देखने को मिलने वाली है अब गईस देखो अगर मैं आपको personally बताओ तो फिल हल ऐसी confirmation कहीं से भी नहीं पिर दूसरी साइट पर अगर मैं अपना mind दो रहा हूं तो लगता भी है क्योंकि रॉकिंग स्टार येश ने भी भाई साब के जीफ टू से पहले ही सोच जिस तरह का mindset है जिस तरह का mindset है जिस तरह का ये बावाल mind लेकर चलते हैं तो भाई अफकोर्स ऐसा तो बिल्कुल भ जिसके अंदर ये ये होगा तो कहीं न कहीं मुझे लगता है कि करीना कपूर एंड मेबी रॉकिंग स्टार येश इनकी बात चीत बहुत पहले से चल रही है रिवैल अभी हुआ वो एक अलग बात है अच्छा मुझे ये भी update मिली थी कि बॉलिवोड से शरता कपूर जो है मैं wait किया कि बैसाब confirm करता हूँ कहीं से लेकिन मैंने बहुत से source से details निकलवाने की कोशिश की सब ने बोला कि हाँ भाई तीन ladies actors यन तीन ladies heroine ज़रूर होगी टॉकसे के अंदर जिन में से एक बॉलिवोड की है लेकिन वो शरता कपूर है या नहीं ये confirmation नहीं है लेकिन करीन करीना कपूर का बहुत से बड़े-बड़े social media handles ने भी बताया कि हाँ भाई सब करीना कपूर होने वाली है तो चलो ये तो एक command हो जाएगा यनि के rocking star हाँ एक interesting चीज जो मुझ से miss हो रही है देखो rocking star यश्क ना और परशांत नील परशांत नील director की बात करो इन दोनों की मै चोटे मोटे हो मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ lead actresses की या lead actors की जैसे भाई साब अब देखो toxic के अंदर करीना कपूर ये एक बिल्कुल ही unique चीज़ है लेकिन toxic के अंदर श्रदा कपूर समझ में नहीं आती क्योंकि already भाई साब जो south की south की बड़ी फिल्म में south की जो बड़ को लिया जाए अगर वो rocking star यश के साथ है या मतलब कि बड़ा एकना unique चीज़ हो जाएगी जैसे के जीफ chapter 2 में रवीना यार एक totally unique चीज़ थी एक अलग बवाल था वो और फिर वो villain वाई साब अधीरा यानिक संजे दत एक unique चीज़ और उने पकड़ी ना सो अगर करीना को ये लेते हैं तो मेरी नजर में भाई ये एक बहुत unique चीज़ हो जाएगी बाकि इसके इलावा जो दो ladies actresses हैं उनकी भी नाम शो हो रहा है लेकिन वो south की है उनका मुझे अभी confirmation नहीं है लेकिन मैं बता देता हूँ एक पूजा हेगड़े हैं पूजा हेगड़े को भी कही या कहीं भैसाब news मिल रही है मुझे कि उनका नाम भी है बट not official confirmation इस पर एक दफ़ाग confirmation आनी दीजिए मैं इसी लिए guys वीडियो नहीं बना रहा था कि भैसाब कुछ एक दफ़ाग clarify हो फिर उसके बाद यार देखो एक बात है पहले भैसाब इससे पहले मैंने सालार की सारी अपडेट्स आपको दी कि यहां शूटिंग चल रही है यह हो रहा है पुश्पर्टू की सारी अपडेट्स दी उसके लावा बॉलिवोड में तो पठान जवान की देता ही रहा डंकी की देता ही रहा लेकिन यह जो फिल्म है ना toxic यह एक ऐसी फिल्म होने वाली है जिसका म कुछ बवाल इनोंने बना दिया ना मैं कहतो ऐसी तबाही आएगे ना फिल्म की हाँ फिल्म की रिलीज डेट मुझे पता नहीं थोड़ी बहुत ना इशू क्रियेटिंग लग रही है यह देखो सेनेरियो यह है कि फिल्म की रिलीज डेट है 10th of April 2025 अब यह जो 10th of April आ रहा है ना यह इद के लगबग एक हफ़ते बाद है अब गईज देखो सल्मान खान की बड़ी बड़ी फिल्म्स है बड़ी बड़ी फिल्म्स यास जो के अब भी आएगी 2025 में और 2025 में वो कब आती है भाई तो एजब सल्मान खान की तीन रिलीज डेट है यह तो इड़ी आ है सल्मान खान ने एक इंट्रुविय में बताया था कि वो अब कमिंग तीन एक्शन फिल्म्स में काम कर रही है तो भाई खुद देख ले कि कहीं न कहीं एद पर उनकी एक फिल्म आएगी अब कई देखो सल्मान खान की क्या वैलियो है वो मुझे बताने की जरूरत नहीं है तो भाई एद के ठीक एक हफ़ते बाद टॉक्सिक को रिलीस करना मुझे परसनली पता नहीं क्यों नहीं समझ आ रहा हाँ एद के दो हफ़ते बाद समझ में आता है और में भी मुझे लगता है कि ये थोड़ी बहुत आगे चली जाए कुछ लेकिन वो उस टाइम देखा जाएगा तो और वैसे भी देखो अभी एक फिल्म तो है नहीं यानि कि एद एक ऐसा मलब कि क्या बोलते हैं उसको एक ऐसा सीन होता है एद पे जहाँ पर एक फिल्म तो आती नहीं है मल्टीपल आ जाती है अब जैसे देख ले इस एद पर अभी बड़े मिया चोटे मिया है है तो एक ही लेकिन उसके साथ देख लीजेगा अभी अपकमिंग अनौंस हो जाएगा कोई न कोई क्लैश में जरूर खुसा होगा तो अगर टॉक्सिक बवाल नैवल निकली मतलब कि जैसा हम चाते है क्योंकि एक तो लेडिस मल्यालम लेकिन वो नैशनल अवार्ड विनर डाइरेक्टर हैं तो उमीद लगाई जा सकती है यानिकि हर एक चीज दे टॉक्सिक उमीद लगाई जा सकती है तो अगर कहानी इंप्रेसिल हुई एक्टिंग में तो भाई साब यश की स्क्रीन प्रेंजिस ही बवाल है अगर कहानी रोकी भाई ने संभाद ली ना मैं कहता हूँ ये 2025 की मीबी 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 बेगेस्ट फिल्म में से एक बन जाए इचेस मेरा भाई नाओ अभी मूव करते हैं परसो नई आज पांच है दो तीन दिन बाद भाई साब आगे आने वाला है रोकिंग सार येश का बर्थडे क्या हमें भाई साब फर्स लुक देखने को मिलने वाली है टॉक्सिक की फर्स लुक रोकी भाई की फर्स लुक तो भाई आंसर है नो मैंने आपको स्टार्ट में बता दिया ना इतनी सीक्रिट चीज़े रखी जा रही है ना आप लोग सोच भी नहीं सकते तो मुझे नहीं लगता और आप भी फिलन उमीद मत रखेगा कि रॉकिंग स्टार येश की बर्थडे पर आपको कुछ देखने को म झालोचिंग